सूचना जो अभी आप सुनेंगे वो अफसरों के केवल संक्षिप्त परिचा के लिए दी कई हैं जो इस व्यापार के माध्यम से उपलब्ध हैं। आपको उस व्यक्ति से मिलने वो अधित जानकारी मागने के लिए प्रोच सहर किया जाता है जिसने आपको ये सामगरी उधार दी है। इस कारिक्रम के रिकार्डिंग सिधी सेमिनार से हुई है। इसलिए ध्वनी की एक समान स्पष्टता की गारंटी नहीं दी जा सकती। जिससे वे अपने नौ वर्ष की उम्र से ही लगातार ढूंटते रहे थे। अर्ल नाइटिंगल का जन्म आर्थिक मंदी के दौर में हुआ था। चुंकि वे बहुत ही ज्यादा गरीब थे। इसलिए बचपन में बस एक ही सवाल अर्ल के मन में घुमडता रहता कि क्यों सिर्फ एशो आराम भोगने के लिए होता है जबकि अन्ने लोग उसके अपने परिवार के ही तरह जिंदगी भर बस जीवित रहने के लिए जूचते रहते हैं। जब बड़े बुजर्गों से उसे अपने सवाल का जवाब नहीं मिला तो उसने जो कुछ मिल जाए पढ़न एक शनिवार की सुबर उसकी अनुपस्थती में सेल्समैनों के एक छोटे समों के बीच उसका रिकॉर्डेट संदेश सुनवाया गया। जब अरल लोट कर वापस आया तो उसे मालूम हुआ कि उसकी संदेश का उन लोगों पर ऐसा जादू भरा असर हुआ है कि वे अपने परिवार और अपने दोस्तों के लिए उस रिकॉर्डिंग की कौपी चाहते हैं। इस भारी फर्माईश को पूरी करने के लिए अरल ने कोलंबिया रिकॉर्ड से बाद की और अपने रिकॉर्ड की कई प्रतियां बनवाई। अरल के आश्चरे का ठिकाना नहीं रहा जब किसी विज्यापन, प्रचार या मार्केटिंग के बहुत ही थोड़ी समय में उस संदेश की 10 लाग प्रतियां बिख गई। अरल को स्वर्ण रिकॉर्ड मिला। अपने संदेश को अरल ने नाम दिया था सरवाथिक आश्चरेजनत रहस्य और ये इकलोती रिकॉर्डिंग वो नन्हे से पौध थे जिस पर व्यक्तिकत विकास का एक व्यापक उद्योग पनपा और इस्थापित हुआ। और चोकि अरल ने सरवाथिक आश्चरेजनत रहस्य का सच्चा अर्थ धोंड निकाला था, जिससे किसी के जीवन की उपलब्धियां निर्धारित होती हैं, वे स्वयम भी अपनी घोर निर्धनता से उपर उठकर घर-घर का एक जाना पहचाना नाम बन गए। दूर दरास के देशों में उनकी ख्याती फैली, उनका दैनिक रेडियो कारिक्रम, हमारी बदलती दुनिया, दुनिया का सबसे बड़ा प्रायोजन वाला रेडियो प्र शिश करते रहे कि दुनिया को प्रेरित और रोमांचित कर देने वाले अरल के धेरू संदेश नए से नए प्रभावशाली परिकों से कोने कोने तक पहुचाए जाएं। आज व्यक्तिकत विकास उद्योग काफी विस्त्रित हो चुका है, लिकिन आज भी दुनिया भर के लोग सर्वाथिक आश्चेरेजनक रहसी को एक ऐसा संदेश मानते हैं, जिसने उनके जीवन को सबसे ज्यादा प्रभावित किया है। अरल ने अपने जीवनकाल के पिछले 32 वर्षों में सर्वाथिक आश्चेरेजनक रहसी को बदलते समय के साथ कई बार संशोधित इन परिवर्तनों के कारम और इनके बावजूद मेरा विश्वास है कि आप इस मूल रिकॉर्डिंग के एतिहासिक महत्व की सराहना करेंगे। जब आप सुनेंगे तब निश्चित तोर पर गोर करेंगे कि ये संदेश आज भी उतना ही सही, उतना ही किमती और उतना ही महत चरजनक रहसे का आनन्द उठाएं। और आज मैं भी इसी के बारे में आप से बात करना चाहता हूँ। आज हम एक सुनेहरे युग में रहे हैं। ये वो दौर है जिसके लिए आदमी हजारों वर्षों से सपने देख रहा था और महनत कर रहा था। लेकिन जब आज ये दौर हमें उपलब्द हो गया है तो हमन इसे प्रदत मान लिया है यूही उपहार में मिला हुआ। लेकिन इसके पीछे छेपे संगहर्श और महनत को हम भूल गए हैं। लेकिन क्या आपको मालूम है कि दरसल होता क्या है। चलिए हम ऐसे सो लोगों को लेते हैं जिन्होंने पचीस वर्ष की उमर में अपने कैरिय भूना चाहते हैं तो वो कहेगा नश्यत तोर पर। और आपने गौर भी किया होगा कि उसकी आँखों में जीवन के प्रते एक उत्सुकता एक जग्यासा है। आँखों में खास तरह की चमक और हावभाव में एक स्पष्ट दृड़ता है। और जीवन उसके सामने एक हो चुके होंगे, इस उमर में भी काम कर रहे होंगे और बाकी नब्बे टूट चुके होंगे। अब ज़रा एक पल सोचिए, सो लोगों में से सिर्फ पांच किसी इस्तर तक पहुँच सके। इतने ज्यादा नाकाम क्यों रहे? उस चमक, उस चंगारी का क्या हुआ? जो 25 वर्ष के उमर में उनके भीतर थी? वे सपने, वे उम्मीदें, वे योजनाएं क्या हुई? आदमी जो करना चाहता है और जो कर पाता है उसके बीच इतना बड़ा अंतर क्यों है? जब हम ये कहते हैं कि सिर्फ पांच प्रतरशत ने सफलता हासिल की, तो हमें सफलता को कर रहा है और जानता है कि वो कहां जा रहा है और कहां उसे जाना है, तो वही आदमी सफल है. यदि वो ऐसा नहीं कर रहा है, तो वो असफल है. यानि सफलता निर्धारित लक्ष को समस्ते हुए उस दशा में आगे बढ़ना है. महान मनोवज्ञानिक रोलो में ने एक अदभूत किताब लिखी है, मनुश्रकी स्वेम की खोच. इस पुस्तक में उने कहा है, हमारे समाज में साहस और होसले की विप्रीत चीज कायरता नहीं है, बलकि ये है अनरूपता. आज हमारे सामने जो सबसे बड़ी मुसीबत है वो है अनरूपता, यानि बिना सोचे समझे, भीड़ के अनरूप चलने की मनस्त थे. अधिकांश लोग वैसा ही कर रहे हैं, जैसा दूसरे कर रहे हैं. ये जाने समझे बगएर कि क्यों? लगबख साथ वर्ष की उमर से हम पढ़ना शुरू कर देते हैं, पचीस के होते होते हम रोजी रोटी कमाना शुरू कर देते हैं, साथ ही परिवार की देखभाल भी. लेकिन 65 वर्ष की उमर का होने पर भी हम ये नहीं सीख पाते कि आर्थिक रूप से आत्मन निर्भर और निश्चनद कैसे हुआ जाए? क्यों इसलिए कि हम बस औरों की लीक पर चलते हैं? और मुश्किल यही है कि हम समाज के उस बड़े और गलत प्रतिशत का अनुकरन कर रहे हैं, यानि उन 95 प्रतिशत का जो काम्याप नहीं हुए. अब सवाल यह है कि ये लोग, इतनी बड़ परी शक्तियों से नरदेशत होने वाले लोग हैं. एक बार बहुत सारे कामकाजी लोगों पर एक सर्वे किया किया और उनसे ये सवाल पूछे गए, कि आप काम क्यों करते हैं? सुबर सबेरे क्यों उटते हैं? 20 में से 19 लोगों के पास इसका कोई कारण नहीं था. यदि आ हम सफलता की अपनी परिभाशा पर वापस चलें. सफल कौन होता है? सिर्फ वही आदमी जो अपना लक्ष पष्ट कर फिर उसकी तरफ आगे बढ़ता है. ऐसा आदमी कहता है मुझे जीवन में ये बनना है और फिर उस दशा में काम शुरू करता है. मैं आपको बताता कि सफल लोग कौन है? वो स्कूल टीचर सफल है जो बच्चों को इसलिए पढ़ा रही है क्योंकि वो यही करना चाहती थी. वो आरत अपने जीवन में सफल है जो एक पतनी और माही बनना चाहती थी. और वो अपनी जमेदारी अच्छी तरह निभा भी रही है. वो कोने का गैस स्टेशन चलाने वाला आदमी सफल है क्योंकि उसने यही पेशा अपनाने का लक्ष नरधारित किया था, वो सेल्समेन काम्याब है जो एक टॉप सेल्समेन बनना चाहता है और इसी उद्देश से अपना व्यवसाय जमाता है, हर वो आदमी सफल है जो पहले से अपना प्रचा और नरधारित काम काफी सोच विचार कर कर रहा है, क्योंकि यह वही काम है जिसे उसने सोच विचार कर करने का फैसला किया था, लेकिन बीस में से सिर्फ एक आदमी ही ऐसा कर पाता है, और किसी से कोई प्रतिसपर्धा करने की जगे हमें स्वेम अपना कुछ मॉलि प्रतिसे के बारे में सब कुछ तै कर दिया जाए, और हम पहले से ही उसकी भविश्यवानी कर सकें, क्या इसी कोई कुई कुझी है, जो आदमी को सफल होने की गारंटी दे सके, काश आदमी इस कुझी के बारे में जान सके, और इसे इस्तेमाल करना जान सके, मैं आपको बत कि ये ही बहुत कोच उपलब्द हो जाता है, यानि उनके हातों में कोई जादू है, जी हाँ, आपने कई लोगों को कहते भी सुना होगा, वो जिस चीज को भी छू देता है, सोना हो जाता है, क्या आपने कभी गौर किया है, कि एक आदमी जो अपने जीवन में काम्याब जबकि असफल व्यक्ते हमेशा असफलता के दिशा में ही काम करता रहा, ऐसा सिर्फ लक्षों की वज़े से ही हुआ, हम मेंसे कुछ लोगों के सामने लक्षे होते हैं और वे उसी दिशा में काम करते हैं, जबकि कुछ लोगों के सामने कोई लक्षे ही नहीं होता, लक्षे के पूरे नक्षे और पूरी योचना के सार जहाज के कैप्टन और चालक दल के सरस्यों को ये अच्छी तरह मालूम है कि इसे कहा जाना है और कितना समय लगेगा इस जहाज के सामने एक सपष्ट लक्ष है सपष्ट लक्ष और सपष्ट मैप रखने वाला जहाज 10,000 बार इस पर कोई कैप्टन नहीं है और नहीं कोई चालक सरस्य इस जहाज के सामने कोई लक्ष नहीं है कोई उद्देश नहीं है बस इंजन स्टार्ट करके इसे जाने दिया जाता है मैं सोचता हूँ कि आप भी मुझसे सहमत होंगे कि बंदरगाह से निकलने के बाद जहाज या अगर हमारे सामने लक्ष पच्ट हों और हम अपने काम में होश्यार हों तो सेलिंग प्रफेशन यानि बिक्री का व्यवसाई दुनिया का सबसे ज्यादा आमदनी वाला पेशा है आज हर कमपनी को होश्यार से होश्यार से जरूरत है और वे उसे बढ़ा चड़ा कर कीम संभाबनाएं हैं लेकिन आपको ऐसे कुशल लोग कितने मिल पाते हैं किसी ने एक बार कहा भी था कि आज मानव जाती का पूरा ध्यान मजबूत लोगों को फाइदा उठाने से रोकने में नहीं बलकि कमजोर लोगों को नुक्सान उठाने से रोकने में हैं आज पूरी अर्थ व्यवस्ता अपनी सबसे कमजोर कड़ी की हिफाज़त में धीमी पड़ गई है इसलिए आज रोजी रोटी कमाना तो काफी आसान हो गया है आज आज आजीविका के लिए या परिवार चलाने के लिए किसी खास बुद्धि या प्रतिभा की जरूरत भी नही चलिए अब हम दुनिया के सबसे अश्यर जनक रहसे पर यानि जो कहानी मैं आपको सुनाना चाहता हूँ उस पर वापस चलें जीवन में इस पश्त लक्ष रखने वाले लोग क्यों सफल होते हैं और लक्ष विहीन लोग क्यों असफल हो जाते हैं चलिए अब मैं आपको जो अरसे से आपको लुभाता रहा है आप जो कुछ भी चाहते हैं वो सब आपके समक्ष साकार हो जाएगा और आप उन सभी चिंताओं समस्याओं और परिस्थतियों से मुक्त हो जाएंगे जो अरसे से आपको घिरे हुए थी शंकाएं और भय अतीत की चीज़ें हो हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं मुझे एक बार फिर दोहाने दीजिए हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं पूरे इतिहास में जो भी महान बुद्धिमान लोग हुए हैं चाहे वे शिक्षक हों दार्शनिक हों या पैगंबर हों उनके विचारों में कई मुद्द उसे बनाते हैं। डिस्रेली ने इसी बात को इस प्रकायर कहा है कि ये ये मनुष्य चाहे और प्रतीक्षा करे तो हर चीज उसे हासिल हो सकती है। और अपने विचारों में परिवर्तन लाकर अपने जीवन को भी बदल सकता है। और उन्होंने ये भी कहा कि जरूरत सिर्फ इस बात की है कि हम अपने जीवन में वांचित चीजों को वास्तों में घटित हुआ मान लें। धीरे धीरे इस सोच का जीवन से ऐसा संपर्क स्था आपित होता चला जाएगा कि वांचित चीजें वास्तों में यथार्त बन दरसल हमारी सोच, हमारी आदितों और भावनाओं से इस कदर गुथ जाती हैं कि हमारा विश्वास साकार हो जाता है। विलियम जेम्स ने ये भी कहा था कि यदि आप किसी परिणाम विशेश के ब इसी प्रकार यदि आप भला बनना चाहते हैं तो निश्यत तोर पर भले बन जाएंगे। आपको सिर्फ ये करना है कि वस्तों विशेश या लक्ष के लिए वास्तवे के च्छा शक्ते विक्सित करें और उस दौरान एक मात्र वही लक्ष आपके सामने हो। ऐसा नहो कि ए पुरी सृष्टि के महानतम नियमों में से ये एक है कि अगर आपकी सोच नकारात्मक हो तो नकारात्मक परिणाम ही आपके सामने आएंगे। और यदि आप सकारात्मक सोचें तो जो भी आप करेंगे उसका नतीजा भी सकारात्मक होगा। ये एक साधारन सी वास्तविक्त कि वे हमें कोशिश करने से भी भैभीत कर देती हैं और हम अन सभी मौर्चों पर हार जाते हैं जहां हम जीत सकते थे। जॉर्ज बरनाट शौ का कहना है कि लोग अपनी हालत के लिए हमेशा अपनी परिस्थितियों को दोश देते हैं लेकिन मैं परिस्थितियों में विश्वास नहीं करता इस दुनिया में काम्याबी हासिल करने वाले लोग वे लोग हैं जिन्होंने काम की शुरुआत की और अर्थक लक्ष के बारे में सोचें तो हम जरूर इसे हासल भी कर लेंगे दूसरी और वो आदमी जिसके सामने कोई लक्ष नहीं है जिसे नहीं मालूं कि उसे कहां जाना है और जो इसी वज़े से संशय, भय, चिंता और परिशानियों में घिरा है वो वैसा ही हो जाएगा जैसा कि वो सोच रहा है और अगर ऐसा है कि वो किसी भी चीज़ के बारे में नहीं सोच रहा है तो वो आदमी कुछ भी नहीं बन पाएगा आएए अब ये समझें कि ये सारा कुछ कैसे काम करता है क्यों हम वैसा ही बन जाते हैं जैसा कि हम सोचते हैं मैं आपको बताता हू कि ये सारा कुछ क्यों और कैसे होता है कल्पना कीजिए कि एक किसान के पास थोड़ी जमीन है जमीन बड़ी अच्छी और उपजाओ है जमीन में क्या बोया जाए ये फैसला पूरी तरह किसान का है वो जो चाहे बोय जमीन को इससे कोई मतलब नहीं है ये ध्यान दीजिए कि मनुष्य का मन भी जमीन के ही समान है बलकि हम मानव मन की तुलना में ही जमीन का उधारन दे रहे हैं जमीन की ही तरह मन को भी इस बात से कोई मतलब नहीं है कि आप उसमें कैसे विचार बोते हैं बस जो कुछ भी इसमें बोया जाएगा वो उसी की फसल आपको वापस लोटाएगा। यही वास्तविक्ता लागू होती है सकारात्मक और नकारात्मक विचारों के साथ। यदि आप सकारात्मक विचार बोएंगे तो काम्याबी की फसल काटेंगे और यदि नकारात्मक पीजों को बो देता है वो उन स्थानों पर पानी देता है और उनकी देखभाल करता है अब जमीन जो कुछ बोया गया है उसे वापस लोटाती है दोनों पौधे उकते हैं एक अन्नका और दूसरा जहरीला बाइबल में कहा भी गया है आप जैसा बोईंगे वैसा ही काटें के याद रखिए कि जमीन के सद्धानत पर ही काम करता है ये भी इस बात की चिंता नहीं करता कि हम इसमें क्या बो रहे हैं बस जो कुछ बोया जाएगा उसे ही इसे वापस लोटाना है चाहे वो सफलता हो असफलता हो एक निश्चत सपस्ट लक्ष हो या असमंजस के स्थिति गलत फहमी हो भय हो या चिंता हो कुछ भी हो बस जो भी हम इसमें डालेंगे वही ये हमें वापस लोटाएगा आपको मालूम है कि मानो मस्तिश्क आज इस धर्ती पर एक मात्र अंतिम महादेश है जिसका आज तक अन्वेशन नहीं हुआ है इसमें हमारी कल्पने से भी परे सुक सम्रिद्धी भरी पड़ी है यदि हम सकारात्मक विचार डालें तो ये भारी सभलता और सुक सम्रिद्धी हमें वापस लोटाएगा आप कह सकते हैं कि यदि ये सही है तो लोग अपने मस्तिश्क का अधिक इस्तेमाल क्यों नहीं करते लोगों के पास इसका भी जवाब है हमारा मस्तिश्क एक उन्नत यंत्र के रूप में हमें जन्व से ही मिला हुआ है नेशल्क मुफ्त और जो चीज़ें हमें मुफ्त मिलती हैं उनको हम बहुत कम महत्व देते हैं महत्व देते हैं उन चीज़ों को जो पैसे से आती है जबकि हकीकत में इसकी विपरीत बात ही सही होती है आज जो भी चीज़ें हमारे जीवन में वास्ताओं में महत्तपून हैं वे हमें निशल्क को प्लब्ध हैं हमारा मस्तश्क, हमारी आत्मा, हमारा शरीर, हमारी आशाएं, हमारी सपने, हमारी आकांख्शाएं, हमारी बुद्ध, परिवार, बच्चों और दोस्तों का प्रेम यहां तक की प्रकृति का उपहार, हवा, धूप और पानी भी ये सभी अनमोल चीजें हमें निशल्क मिली हुई हैं और जिन चीजों के लिए हम पैसे खर्चते हैं वे इनके मुकाबले काफी हलकी हैं स्तरहीन और उन्हें किसी भी चीज से बदला जा सकता है लेकिन प्रकृति की ओर से निशल्क मिली चीजें कभी बदली नहीं जा सकती और दूसरी बात ये कि मानव मन की शक्तियों का भरपूर उपयोग नहीं हुआ है मन इतना शक्तिशाली है कि इसे जो भी काम सौपा जायक कर सकता है लेकिन आम तोर पर हम बड़े और महत्वपूर कामों के बदले छोटे मोटे कामों के लिए ही इसका इस्तेमाल करते हैं कई विशो विद्यालेओं ने ये साबित कर दिया है कि हम में से अधिकांच लोग अपनी ख्षमता का दस प्रतिशत ही इस्तेमाल करते हैं हमारी शेश ख्षमता यूही अंचोई रह जाती है अब आप फैसला कीजिए कि आपको क्या करना है अपना लक्ष अपने मस्तश के रूपी जमीन में बो दीजिए ये आपके पूरे जीवन का सबसे महत्तोपून फैसला है आप एक बेहत कामियाब सेल्समैन बनना चाहते हैं कमपनी के कुशल और सक्री करमचारी के रूप में जगे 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 जाना चाहते हैं आपको सिर्फ ये करना है कि इस लक्ष रूपी बीज का रोपन अपने दिलो दिमाग में कर लें जतन से एकागर चित्त होकर इसकी देख भाल करें लक्ष की दिशा में आगे बढ़ें कारिशील रहें और एक दिन आपका सपना हकीकत में बदल जाएगा कोई सवाल ही नहीं है कैसा ना हो आप समझ लीजिए कि ये प्रकृति के अन्य नियमों की तरह एक नियम है जैसा सर आईजेक न्यूटन का गुरुत्व करशन का नियम है कि यदि आप किसी इमारत की छट से चलांग लगा दें तो आप नीचे ही आएंगे उपर नहीं जा सकते प्रकृति के सभी नियम हमेशा सही होते हैं हमेशा कांग करते हैं आप भी बिलकुल सकारात्मक दिशा में अपने लक्षे के बारे में सोचिए हमेशा जागी आँखों से सपना देखिए कि आपने अपना लक्षे हासिल कर दिया है उन कामों के बारे में सोचिए और खुद को उन्हें करता हुआ भी देखिए जो लक्षे तक पहुँचने के बाद आपको करने हैं आज हमारे समय के दोर को यदि और शदियों का युग या अलसर और नर्वस ब्रेकडाउन का युग कहा जाए तो गलत नहीं होगा आज जब चिकितसा विग्यान ने स्वास्त और लंबी उम्र पानी की दशा में इतनी कामयाबी हासिल कर ली है हमारे सोचने विचारने के तरीके में ही ये चमतकार छुपा है दरसल हर व्यक्ति अपनी समस्त सोच का ही योगफल होता है वो स्वीकार करे या न करे लेकिन वो आज जहां जिस स्थति में भी है वो उसकी अपनी सोच का ही नतीजा है हम में से हर एक को भविश में भी अपनी आज की सोच का ही प्रतिफल मिलने वाला है क्योंकि आज कल यागले महीने यागले वर्ष हमारी सोच की जो दिशा रहेगी उसी से हमारा भविश या हमारा जीवन निर्धारे थोका आपका मन मस्तशक ही आपके संपून व्यक्तित्व और जीवन को निर्धेशित करता है मुझे याद है एक बार में कहीं जा रहा था रास्ते में सुलक के नारे मन एक भारी भरकम मशीन को भीशन आवास के साथ काम करते देखा मशीन एक बार में करीब 20 टन मिट्टी उठा रही थी और एक छोटा सा आदमी पहिया हातों में थामे मशीन को निर्धेशित कर रहा था एकदम से मुझे लगा कि इस मशीन की तुलना मानव मस्तशक से की जा सकती है और विशाल उर्जा के स्रोत इस मस्तशक रूपी मशीन का नियंतरन हमारे अपने हाथों में है क्या आप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे और इस शक्तशाली मशीन को इसी के भरों से छोड़कर किसी खड़ में गिर जाने देंगे या आप दोनों हाथ मजबूती से इसके वील पर जमाए रखेंगे और इसकी ताकत किसी खास उद्देश के लिए लगाएंगे ये दोनों विकल्प आपके उपर हैं क्योंकि आप ड्राइविंग सीट पर बैठे हैं और मशीन का नियंतरन आपके हाथों में है अब देखाना आपने कि हमें सफलता प्रदान करने वाला नियम भी एक दोधारी तलवार की तरह है हमें अपनी सोच अपने विचारों पर नियंदरन रखना चाहिए विचारों का ये नियम जहां एक और आदमी को सफलता सुक और सम्रिद्ध की और ले जाता है उसे जीवन में वे खुशियां उपलब्ध कराता है जिनका उसने अपने और अपने परिवार के लिए कभी सपना देखा था वहीं दूसरी और यही नियम उसे गटर में भी धखेल सकता है सब कुछ इस बात पर निर्भर करता है कि मनुशे किस तरह इस नियम का इस्तिमाल करता है यही है दुनिया का सबसे आश्यर जनक रहसे अब सवाल यह है कि मैं इसे आश्यर जनक क्यों कहूं और रहसे भी क्यों कहूं वास्ताओं में ये कोई रहसे तो बिलकुल नहीं है पहले पहल किसी बुद्धिमान व्यक्ति ने इस प्राकरतिक नियम की सच्चाई प्रमानित की थी और बाद में पूरी बाइबल में बार बार इसका जिक्र हुआ है लेकिन बहुत थोड़े लोगों ने इसे समझा और सीखा है यही कारण है कि ये लोगों के लिए आश्चर जनक है और इसी वज़े से ये रहसे भी बना रहा है मेरा विश्वास है कि यदि आप अपने शहर की गलियों में जाएं और एक एक कर हर व्यक्ति से पूछें के सभलता का रहसे क्या है तो आपको महीने भर की कोशिश के बाद ऐसा एक भी आदमी नहीं मिलेगा जो आपको ये बता सके आज जो कुछ हमने जाना है वो हमारे लिए वास्ताओं में अत्कंत मूलेवान है यदि हमेंसे समझ कर इसे जीवन में लागू भी कर सकें ये ने सिर्फ हमारे लिए बलके हमसे जुड़े और हमारे आसपास के हर व्यक्ति के लिए महत्तपून है जीवन को नीरस और उबाओ नहीं बलके एक उतेजना पून अभियान होना चाहिए आदमी को अपनी जंदगी पूरी जंदा दली से भरपूर जीनी चाहिए उसे सुबे सबेरे नीन तूटने पर खुश होना चाहिए उसे अपना मन पसंद व्यवसाए करना चाहिए क्योंकि वो इसे बहतर ढग से करता है एक बार मैंने एक दैनिक के संपारक का व्याख्यान सुना था उन्होंने अंत में जो कुछ कहा उसे मैं कभी भूला नहीं पाया उन्होंने कुछ इस तरह कहा था कि अपने व्यवसाए में मैंने कई बातें चानी एक तो ये कि लोग मूल रूप से भले होते हैं और ये भी के हम सभी कहीं से आए हैं और हमें कहीं जाना है इसलिए इस धर्ती पर बीच का समय हमें एक रोमांचक अभियान की तरह बिताना है श्रिस्ट के रचाइता ने कहीं पहुँचने के लिए कोई सीड़ी नहीं बनाई है लेकिन उस महान शिक्षक ने उस रचाइता ने समय समय पर इस रहसे का उधगाटन किया है कि तुम जैसा विश्वास करोगे वो तुम्हारे समक्ष सत्य बन कर अबतरित होगा मैं आपको परीक्षा का एक मौका देना चाहता हूँ ये परीक्षा 30 दिनों तक चलेगी यदि आपने अच्छी परीक्षा दी तो ये आपके जीवन को बहतर से बहतर रूप में पूरी तरह पतल देगी सत्रवी शताब्दी में वापस लोटें जब महान वैग्यानिक सर आईजक न्यूटन ने हमें भावतिकी के कुछ नियम बतलाए थे जो मनुष्य पर भी उतनी ही सच्चाई से लागू होते हैं जितनी की सृष्ष्टी की अन्य वस्तूओं पर इन नियमों में से एक है कि प्रतेक्रिया की बिल्कुल समान और विपरीत प्रतेक्रिया होती है यदि हम अपने आप पर इसे लागू करें तो इसका मतलब है कि हम मूले चुकाए बिना कुछ भी हासिल नहीं कर सकते तीज दिनों के आपके प्रयोग का नतीजा बिल्कुल उसी अनुपात में होका जिस अनुपात में आपने प्रयास किया होका एक डॉक्टर बनने के लिए आपको कई वर्षों तक कठिन परिश्यम और अध्यन करने का मूले चुकाना होका उसी तरह औरों को समझाने या सहमत कराने में या बिकरी के व्यवसाई में भी हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करेगी कि चीजों को बेच सकने की या विचारों को दूसरों तक पहुंचाने की या स्वीकरित करानी की भी हमारी क्षमता कितनी है लेकिन औरों को बहतर जीवन पाने का तरीका समझाने में हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि हम अपने प्रयास में कितना मूले चुकाते हैं और हमें ये मूले चुकाने को तैयार भी रहना चाहिए अब सवाल है कि ये मूले है क्या इसमें कई बाते हैं पहली तो ये कि हमें बाउधिक रूप से और भावनात्मक रूप से ये समझ लेना चाहिए कि हम जैसा सोचते हैं बिलकुल वैसा ही बनते भी हैं इसलिए अपने जीवन को नियंतरत करने के लिए हमें अपने विचारों को नियंतरत करना होगा यानि हमें अच्छी तरह समझ लेना होगा कि जैसा हम बोएंगे वैसा ही काटेंगे दूसरी बात हमें अपने मन से सभी अडचनों और बेडियों को काट फेंकना होगा और ये सोचकर काम को अधिक्तम आगे बढ़ाना होगा कि यही काम हमारे लिए दैवी रूप से निरधारित है यानि ये समझना होगा कि सभी सीमा रेखाएं हमारी खुद की बनाई हुई हैं और हमारे सामने कलपना से भी बढ़कर अवसर मौचूद हैं अर्थात हमें तमाम संकीरनताओं से और पूर्वा ग्रहों से उपर उठना होगा तीसरी बात अपनी समस्या पर सकारात्मक रूप से सोचने के लिए खुद को प्रिरित करने में पूरी क्षमता और साहस का इस्तेमाल करना होगा और साथी अपने लिए एक निश्यत और स्पष्ट लक्षे निर्धारित करने के लिए भी अपने मस्तिष को लक्ष के बारे में सभी समभव कोणों से विचार करने का अवसर देना होगा अपनी कलपना को खुली छूट देनी होगी कि वो हर संभावित समाधान की परक कर सके ये विश्वास करने से इंकार करना होगा कि लक्षे प्राप्ति के मार्ग में कभी कोई परिस्थिते आपको हरा भी सकती है जब आपको लक्षे की और ले जाने वाला मार्ग स्पस्ट दिखे तो बिल्कुल ततपरता से फैसला लेते हुए काम करना होगा और अपने आपको लगातार इस तत्थे से अवगत कराते रहना होगा कि आप अपनी उपलब्धियों के क्षेतर के बीच और बीच खड़े हैं और चौथी बात कि आप जो कुछ भी कमाएं उसका दस प्रतरशत नश्चित रूप से बचाएं ये हमेशा याद रखें कि आपका व्यवसाय चाहे जैसा भी है यदि आप मूली चुकाने को तयार हैं तो उसमें अनंत सम्भावनाएं भरी पड़ी हैं आईए हम उन महत्वपूर्ण बिंदूओं को दोहरालें जो एक खुबसूरत जीवन बिताने के मूली के तौर पर हमें चुकाना है पहला हम वैसा ही बनेंगे जैसा हम सोचते हैं दूसरा कल्पन शब्द का महत्व समझें और अपने मस्तिश को उची उड़ान भरने दें तीसरी बात साहस हर दिन अपने लक्षे पर एकागर चित्त हूँ और चौती बात जो भी कमाएं उसका दस प्रतिशत बचाएं साथ ही ये भी याद रखें कि कोई भी विचार तब तक व्यर्त है जब तक हम उसे कार्यान वित नहीं करते हैं और अब मैं तीस दिनों के परीक्षण को समझाने की कोशिश करूँगा अपने दिमाग में ये सपश्ट कर लें कि इस परीक्षण में आप कुछ भी खोने नहीं जा रहे हैं बलकि मुम्किन हैं कि आप सब कुछ पा सकते हैं दो बाते हम सब पर लागू होती हैं हम सब कुछ न कुछ चाहते हैं और हम सब किसी न किसी चीज से भैभीत रहते हैं मैं चाहूंगा कि आप एक कार्ट पर लिखें कि वो क्या चीज है जिसे आप सबसे ज़्यादा चाहते हैं हो सकता है कि ये रुपया पैसा हो आप अपनी आमदनी दोगुनी करना चाहते हो या एक खास परिमाण में रुपया कमाना चाहते हो हो सकता है कि आप एक खुबसूरत मकान चाहते हो या अपने व्यवसाय में एक काम्याबी चाहते हो या फिर जीवन में एक खास मकाम की तमना हो आपको या फिर परिवार में ज्यादा तालमेल और एकता क्या भिलाशा हो हम सब कुछ न कुछ की तमन्ना जरूर रखते हैं आप अपने कार्ट पर स्पष्ट लिखिए कि आपकी कामना क्या है ये निश्चित कर लीजिए कि यही आपका एक मात्र और स्पष्ट लक्ष है आप अपना ये कार्ट किसी और को मत दिखाईए बलकि उसे अपने पास रखिए ताकि आप दिन भर में कई बारे से देख सकें इस पर लिखे गए लक्षे के बारे में हर सुबह नीन से जागने पर प्रफुलित और शांत चित्त से सोचिए दिन भर में जितनी बार मौका मिले इस कार्ट को देखिए और रात में सोने जाने से पहले भी देखिए कार्ट को देखते समय ये बात याद रखें कि आप वैसे ही बनते हैं जैसा आप सोचते हैं और चूंकि अभी आप अपने लक्ष के बारे में सोच रहे हैं इसलिए ये समझे के बहुत जल्दी ही आप इस लक्ष को हासिल कर लेंगे दरसल जिस पल आपने अपने इच्छा कार्ट पर लिखी और उसके बारे में सोचना शुरू किया उसी पल से वो लक्ष आपका हो किया जब आप काम से बाहर निकलते हैं तो आसपास फैली प्रचुरता की और देखिए इस तरह की प्रचुरता पर आपका भी उतना ही अधिकार है जितना औरों का है यदि आप चाहें और प्रयत्न करें तो ये प्रचुरता आपकी हो सकती है अब हम थोड़े मुश्किल हिस्से की तरफ आते हैं मुश्किल इसलिए कि इसके अनुसार आपको कुछ नई आदतें विक्सित करनी होगी और नई आदतें आसानी से नहीं बनती हैं लेकिन अगर एक बार पढ़ जाएं तो फिर जीवन भर आपके साथ बनी रहती हैं जिस चीज से भी आपको भै लगता हो उसके बारे में सोचना बंग कर दीजिए हर बार जब कोई भैयानक और नकारात्मक विचार आपके मन में आए तो उसकी जगे पर अपने सकारात्मक और महतपून लक्षे का विचार उसकी सजीव कलपना मन में ले आईए इस दोरान ऐसा समय भी आएगा जब आपको लगेगा कि ये प्रयास छोड़ दिया जाए क्योंकि आदमी के लिए सकारात्मक सोचने के अपेक्षा नकारात्मक सोचना ज्यादा आसान होता है और यही वज़े है कि सिर्फ पांच प्रत्रिशत लोग ही काम्याब हो पाते हैं आपकी कोशिश होनी चाहिए कि आप इसी प्रत्रिशत वाले वर्ग में अपनी जगए बनाए इन 30 दिनों के लिए आपके मस्तिश का नियंतरन पूरी तरह आपके हाथों में होना चाहिए इस दोरान दिमाग को वही सोचना होगा जिसकी अनुमती आप दें 30 दिनों की इस परीक्षण अवदी के दोरान हर दिन आप उससे भी ज्यादा काम करें जितना आपको करना है इसके अलावा एक उत्साही सकारात्मक रुख बनाए रखने के लिए पहले से भी ज्यादा कोशिश करें ये सारा कुछ ये ध्यान रखते हुए करें कि जीवन में आपको उसी अनुपात में कुछ मिलेगा जिस अनुपात में आप लगाएंगे जिस ख्षण आप किसी लक्ष की दिशा में काम करने का फैसला करते हैं उसी ख्षण आप एक सफल व्यक्ति बढ़ जाते हैं क्योंकि आप उसी ख्षण ऐसे सफल लोगों की ख्षणी में आ जाते हैं जिन्हें मालूम है कि वे किधर जा रहे हैं इसका मतलब है कि लक्ष निर्धारित करने के साथ ही आप प्रत्येक सो में से हीर्ष के पंच लोगों में आके लक्ष किस तरह हासिल किया जाए इस चिंता में अपने आपको बहुत ज्यादा मतल जाईए इसे पूरी तरह उस शक्ते पर छोड़ दीजिए जो आप से ज्यादा समर्थ है आपको सिर्फ ये मालूम करना है कि आप किधर जा रहे हैं किस दिशा में जा रहे हैं बाकी के सारे प्रशने जैसे जैसे सामने आएंगे उनका जवाब भी खुद बखुद मिलता जाएका आप धर्मो पदेश के ये शब्द याद रखिए और उन्हें परीक्षन के दौरान हर दिन अपने सामने रखिए प्रशन पूचो और उसका जवाब तुम्हें प्राप्ट होगा खोजो और तुम उसे पालोगे, दस्तक दो, तुम्हारे लिए द्वार खुले का क्योंकि हर वो व्यक्टि जो जिग्यासा रखता है, उत्तर पाता है, जो धूड़ता है उसे प्राप्त होता है और जो दस तक देता है उसके लिए द्वार खुलता है ये शब्द जितने सहज हैं उतने ही चमतकारी भी दरसल ये से धांत इतना सरल है कि हमारे कठिन शब्दों में उलजकर इसे समझना शायद ज्यादा मुश्किल होगा बस आप के लिए जरूरी है कि इन 30 दिनों के दौरान आपके सामने इस पश्च लक्षे हो और उसे पूरा करने का विश्वास भी चाहे आप किसी भी पेशे से जुड़े हो इन 30 दिनों के दौरान अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करें जैसा अब तक आपने पहले कभी नहीं किया हर दिन अपना लक्ष अपने सामने रखें उसके बाद जीवन का जो नया पहलू आपके सामने होगा उस पर आपको खुद आश्यर होका प्रसिद संपादिका और लेखिका डरोथी ब्रैंड ने अपने लिए इस राज को ढून दिकाला अपनी पुस्तक वेक अप एंड लिव में इस बारे में उन्होंने लिखा है उनका पूरा चिंतन मनन और दर्शन जैसे इन शब्दों में समा गिया है इस तरहे काम करो मानों असफल होना संभभ है दरोथी ने अपनी परीक्षण अवधी पूरी इमानदारी और विश्वास से पूरी की और अश्यर जनक सफलता ने उनके पूरे जीवन में बदला वला दिया अब आप तीज दिनों तक अपना परीक्षण करें लेकिन तब तक परीक्षण शुरू ना करें जब तक आप इससे जुड़े रहने के लिए खुद को पूरी तरह तयार न कर लें आप पाएंगे कि द्रड लगन शील होने की वज़े से आप में विश्वास भी जलक रहा है कहा जा सकता है कि द्रड लगन विश्वास का ही दूसरा नाम है यदि आपको विश्वास नहीं है तो आप कभी भी लगन से काम नहीं कर सकते यदि 30 दिनों के परीक्षण के दौरान आप असफल हो जाएं यानि नकारात्मक विशारों से पराजित हो जाएं तो फिर से शुरुवात करें धीरे धीरे आपकी नई आदत बन जाएगी और आप अपने आपको उन गिने चुने लोगों में पाएंगे जिनके सामने कुछ भी असमभब नहीं है आप अपने कार्ड को मत भूलें जब आप जीने का ये नया धंग शुरू करते हैं तो ये कार्ड आपके लिए नहायद जरूरी है इसकी एक तरफ आप अतना लक्षे लिखें जो भी आपका लक्षे हो और दूसी तरफ धर्मो पदेश की ये पंक्तियां लिखें पूछो और वो तुम्हें मिलेगा धूडो और तुम उसे निश्चित पाओ के दस तक दो और दौर तुम्हारे दिये खुलेगा परीक्षन के दौरान अपने खाली समय में प्रेरक पुस्तके पढ़ें या आपके लिए काफी उपयोगी रहेंगी जीवन में कभी भी कोई महानकारे बिना प्रेरणा के संपन्द नहीं हो सका है ये ध्यान रखें कि परीक्षन अवरी के 30 दिनों के दौरान आपकी प्रेरणा अपने हीर्श बिंदो पर रहे सबसे बड़ी बात कि आप चिंता बिलकुल ना करें क्योंकि चिंता भे को जन्म देती है और भे जीवन को तूर देता है याद रखें कि आपको अपना लक्ष अपने सामने बिलकुल सपच्ट रखना है बाकी सारी चीजें खुद बखुद तय होती चली जाएंगी ये भी ध्यान रखें कि आप हमेशा शांत और प्रसन नचित बने रहें किसी भी छोटी मोटी बात को इजाज़त ना दें कि वो आपको परिशान या खिन न करें और मार्क से हटा दें हो सकता है कि परीक्षन को कठन जान कर कोई कहे कि मैं इसकी चिंता क्यों करूँ देखिए जीवन में कोई भी असफल होना नहीं चाहता कोई भी अधकचरा रहना नहीं चाहता कोई नहीं चाहता कि जीवन चिंता भय और निराशा से भरा हो इसलिए आपको हमेशा याद रखना है कि आप जो बोएंगे वही काटेंगे अगर आप नकारात्मक विचारों की फसल बोते हैं तो आप नकारात्मक सोच से भी भरे रहेंगे और यबी सकारात्मक विचार बोते हैं तो आपका जीवन प्रसंद रिचित सफल और सकारात्मक बने का और अब एक बात और अक्सर ऐसी प्रविती देखी जाती है कि सुनी गई बातें धीरे धीरे भूलने लगती हैं इसलिए इस रिकॉर्ड को बीच बीच में बजा कर अपने आपको याद दिलाते नहें कि नई आदत विक्सित करने के लिए आपको क्या करना है नियम इतंतराल पर अपने पूरे परिवार के साथ बैट कर इसे सुने आपको ऐसे बहुत सारे मिलेंगे जिनका कहना होगा कि वे इस नियम को जाने समझें सीखे बिना ही पैसा कमाना चाहते हैं यह वैसे लोग हैं जो बिना कोई परिश्रम किये बिना कोई कीमत चुकाए मुफ्त में ही बहुत कुछ पाना चाहते हैं और ऐसे लोग जीवन में असफल रहते हैं यहां जायज और सार्थक ढंग से पैसा कमाने का सर्वोत्तम तरीका है कि लोगों को उपयोगी और आवश्यक वस्तुएं तथा सेवाएं उपलब्द कराई जाएं हम अपने उत्पाद और सेवाओं का विन में ही लोगों को पैसों से करते हैं इसलिए प्रामानिक नियम के अनुसार हमें उसी अनुपात में आर्थिक लाब हासिल होगा जिस अनुपात में हम लोगों की सेवा करेंगे सफलता कभी भी पैसा कमाने का परिणाम नहीं है बलकि इसके विपरीट सफलता के परिणाम स्वरूप ही हम पैसा कमा पाते हैं और सफलता हमें उसी अनुपात में हासिल होगी जिस अनुपात में हम परिश्यम करेंगे लोगों को अपनी सेवाई उपलब्द कराएंगे अधिकांश लोग इस नियम को उल्टा समझते हैं उनका मानना होता है कि अगर आप भरपूर पैसा कमा रहे हैं तो आप सफल हैं जबकि सच्चा ये है कि आप पैसा तभी कमा सकते हैं जब पहले आप सफलता प्राप्त कर लें अनिथा उस आदमी की कहानी का उधारन ही बनेगा जो अंगीठी के पास बैठ गया और कहने लगा कि पहले मुझे आज दो तब मैं लकणिया डालूगा आप क्या मानते हैं आज दुनिया में कितने लोगों का जीवन के प्रतिया ऐसा रवय्या होका उनकी संख्या करोडो अरुबों में होकी जबकि हमें समझना चाहिए कि पहले इधन डालने पर ही आग मिले की ठीक इसी तरह हमें पहले अपने सेवा कार्यों पर ध्यान देना चाहिए और तब पैसों की उम्मीद करनी चाहिए अपने आपको कभी पैसों से मत जोड़ें बलकि परिश्यम, कारे सेवा, सपनों और उन्हें साकार करनी की इच्छा से जोड़ें आप ऐसा करके देखें और फिर देखिए कि आपके पास कितनी प्रचुर संपत्य और समृद्ध आती है समृद्ध भी परस्पर विन्यमाई के नियम पर ही आधारित है कोई भी व्यक्ति जो सम्रिद्धी के लिए परिश्रम और योगदान करता है वो स्वयम को सम्रिद्ध बनाता है कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि परिणाम आपको उन लोगों से न मिले जिनकी आप सेवा कर रहे हैं बलकि किसी और जगए से मिले क्योंकि ऐसा नियम है प्रतिक्रिया की समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है तीस दिन की परिक्षण अवदी से एक एक दिन करके गुजरते हुए हमेशा ध्यान में रखिए कि आपकी सफलता हमेशा उस सेवा के परिमान और गुणवत्ता से मापी जाएगी जो आपने लोगों को उपलब्ध कराई है और पैसा सिर्फ इस सेवा को मापने का एक पैमाना है कोई भी व्यक्ति तब तक संब्रद नहीं बन सकता जब तक वो औरों को संब्रद ना करे इस नियम में कोई अपवाद नहीं है एक बार यदि ये नियम अच्छी तरह समझ लिया जाए तो कोई भी विचारवान व्यक्ति अपना भाग्य स्वेम बतला सकता है यदि वो और अधिक चाहता है तो उसे लोगों को और अधिक सेवा उपलब्द करानी होगी और यदि वो और कम की चाहत रखता है तो उसे सेवा के परिमान में भी कमी करनी होगी यही वो मूले है जिसे आपको अपनी इच्छा और जरूरतों के लिए चुकाना होगा यदि आप सोचते हैं कि आप औरों को दरकिनार कर स्वेम को सम्रिद कर लेंगे तो यह आपकी भूल है इससे आप स्वेम को ही दरकिनार कर लेंगे यह बिल्कुल सांस लेने और छोड़ने की तरह जैसा सच है कि आप जितना कुछ देंगे उतना ही आपको वापस मिलेगा आप इस नियम को पलट सकते हैं ऐसा कभी भूल कर भी मत सोचिएगा क्योंकि ये असंभव है एक जाने माने मनों चिकित सकने सफलता पाने के लिए छे सूत्री उपाय बताएं हैं पहला एक निश्चित लक्ष निधारित करें दूसरा अपने को कम आकने वाली नकारात्मक सोच को त्याग दें तीसरा उन सभी कारणों पर विचार करना बंद कर दें जो आशंका जतलाते हैं कि आप सफल नहीं हो सकते इसके स्थान पर उन कारणों के बारे में सोचें जो आपको सफल होने का विश्वास दिलाते हैं अगर नकारात्मक विचार ही आप पर हावी हैं तो अपने बच्पन के दिनों तक पीछे लोड़ कर उन कारणों को ढून निकालने की कोशिश करें जिनकी वज़े से पहले पहल ये बात आपके मन में बैठ गई कि आप सफल नहीं हो सकते किसी ऐसे व्यक्ति का वरणन लिखकर जिसे आप आदर्ष रूप में अपनाना चाहते हैं अपने विशय में अपनी धारणा को बदलें आपने जिस आदर्ष सफल व्यक्ति का अनुसरन करने का फैसला किया है उसकी जगह पर स्वेम को रख कर सोचें और उसका अभिनय करें मानव सब्विता के ग्यात इतिहास की शुरुआत से ही विशय शक्ये लोगों ने जो कुछ कहा है उसको अपनाने की कोशिश करें आप जैसा बनना चाहते हैं वैसा बनने की खीमत चुकाएं ये काम निश्चित रूप से उतना मुश्किल नहीं है जितना की एक असफल नाकाम व्यक्ति के रूप में जीवन चीना तीज दिनों का परीक्षन पूरा करें इसे दोहराएं और फिर दोहराएं हर बार ये आदतें आपके भीतर आत्मसाथ होती चाहेंगी ज्यादा से ज्यादा और एक दिन ऐसा भी आएगा जब आप आश्चेर करेंगे कि आप किसी और धंग से कैसे जीवन व्यतीत कर रहे थे इस नए धंग से जीवन जीएं और प्रचुरता का द्वार आपके समक्ष खुल जाएगा और चारों और से सुक सम्रिद्ध की ऐसी वर्षा होगी जिसके बारे में कभी आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा पैसा भरपूर मिलेगा लेकिन इससे भी ज्यादा महत्वपून है कि आपको शान्ती मिले और ये नियम अपना कर आप उन किने चुने लोगों में शामिल हो जाएंगे जो शान्त आनंद पून और सफल जीवन व्यतीत कर रहे हैं आज से ही आरंब कीजिए याद रखिए खोने के लिए आपके पास कुछ नहीं है जबकि पाने के लिए एक बिल्कुल नया जीवन आपके सम्मुक है हमारी सला है कि आप किसी भी बिजनस ऑपरचिनिटी के मैटिरियल्स, शर्टों, फीस और डिस्क्लेमर्स का अध्यान करें जो आपको प्रस्तुत की जाए यह Networking Business Opportunity Entrepreneurs का एक कॉपिराइटि कारिक्रम है अनदिकरत पुनह उत्पादन निशेट क्रेए रकाशक निरमाता की अनुवती के बिना लागू قानूनों का उलंगण है और अप्राधिक कानूनी कारवाही की अधीन से झाल झाल